हलो फेंड्स कैसे हैं आप सब आज हम आपके लिए एक फिर से नया टॉपिक लेगा हैं फार्मकलोजी में जिसमें हम बताने वाले हैं आपको गाउट की परिवासा कैसे लिखते हैं क्या-क्या उसमें क्या-क्या लिख सकते हैं कैसे लिखेंगे उसका लिखने का तरीका क्या ह तो आज friends गाउट का परिभासा क्या होती इसकी नोट्स आप ले लिजिए तो सबसे पहले इसमें हैं डालेंगे definition of gout फिर इसमें तीन स्टेम में हमने डिपनेस के नोट्स बनाए हुए हैं तीन यानि पॉइंट बनाके पॉइंट बनाके ही लिखना है friends क्योंकि अगर इक स्टार्ट से पूरा परेग्राफ बना देंगे तो इसमें नहीं सही लिख सकते हैं तो इसलिए तीन परेग्राफ में हमने लिखा हुआ है तो सबसे पहला पॉइंट होगा गॉट अकर्स ट्यू अबनॉर्मिल्टी ओव प्यूरीन मेटावोलिज्न बिश लीट्स तू ओबर प्रोदक्शन ऑफ यूरीयस्ट दूसरा प्रेंट फ्रेंट फ्रेंट इसका इंख इंकृइस यूरीड पैसे प्रोदक्शन लीड तू डिपोजिशन of sodium urate micro crystal at the joint and it is kidney तो friends यह हो गया है दूसरा point तीसरा point इसका होगा the symptoms of gout are acute attacks of pain and swelling of joints तो यह friends तीन points हो गए हैं gout की परिवासा के यानि definition of gout तो इसी हिसाब से आपको exam में लिखना है यह paste notes हैं आपके लिए तो friends अगली next वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं gout की classification यानि उसमें कौन-कौन सी drug को classified किया गया है और कैसे लिखना है सब उसका हम classification बताने वाले हैं next वीडियो में तो friends हमारी next वीडियो जरूर देखें और इस वीडियो को ज़्यादे से ज़्यादे सेयर करें और subscribe करें हमारा channel जो भी हमारे friends नए हैं thank you